हाँ जी, कैसे हैं? आज हमारा second class chapter number admission, वैसे तो फोर किसी बुक में है, किसी बुक में फाइव। चैप्टर का नाम है admission of partner. तो आज हम स्टार्ट करेंगे chapter number five, admission of partner. ठीक है, लास्ट क्लास में हमने क्या क्या कर लिया था? लास्ट क्लास में हमने कर लिया था कि admission of partner क्या होता है, उसका कॉन्सेप्ट देख लिया था। इसके साथ साथ हमने देख लिया था कि admission of partner के अंदर जब रेशो में कुछ ना गिवन हो, क्वेश्चन साइलेंट हो, जैसे ए और बी पार्टनर है और सी वन फोर्थ के लिए आता है, वन फिफ्थ के लिए आता है या ट्वेंटी परसेंट के लिए आता है, तो कैसे ट्रीटमेंट करेंगे। ऐसे सिचुएशन में लेट वन करके करेंगे। आज हमारे पास है एक न्यू <coughs> व्हेन टेकन और एक्वायर। पहले हम समझते हैं टेकन और एक्वायर क्यों कहा है यहाँ पे। सेकंड केस है हमारा, हमने चार केसेस बनाए थे रेशो में, तो सेकंड केस है। <coughs> सपोज करिए कि ए है और बी है, ठीक है, और मान लेते हैं सी, ए बी और सी। अब आपको पता चल रहा होगा कि मैं बताना चाहता हूं ए और बी ओल्ड पार्टनर है, इनका ratio one is to one, one is to one, और सी वन फोर्थ के लिए आता है। ये तो बिल्कुल क्वेश्चन पहले जैसा ही बन गया सर। ये कितने के लिए आता है? वन फोर्थ के लिए। बट ये कहता है सी कि मैं वन फोर्थ के लिए आ तो रहा हूं और मैं कुछ हिस्सा ए आपसे लूंगा और सी कहता है मैं कुछ हिस्सा बी से लूंगा। या ये भी हो सकता है सी कहे कि मैं सारा हिस्सा ए से ले लूंगा और सी कहे मैं सारा हिस्सा बी से ले लूंगा। दोनों पॉसिबिलिटी है। तो फिर मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, सी क्या कहता है ए से कुछ हिस्सा मैं आपसे लूंगा और ये कहता है कुछ हिस्सा मैं आपसे लूंगा, बट कितना? सी कहता है कि ए मैं आपके हिस्से में से जितना मेरा शेयर प्रॉफिट है क्योंकि कुछ हिस्सा मैं लूँगा। सिंपल सा एग्जांपल है, मान लो सी अगर दस रुपए के लिए आता है प्रॉफिट के लिए, और अगर ये इससे कहता है कि मैं थोड़े से पैसे प्रॉफिट आपसे लूँगा और थोड़े से प्रॉफिट आपसे लूँगा, मान लो आधा आधा का डिजायरेबल है, ये आधा आधा बोलता है, तो आप बताओ सी जो है ए से कितना लेगा? अगर आधे आधे की बात करें तो, तो सी सिंपल सी बात है पांच रुपए इससे लेगा और पांच रुपए इससे लेगा। तो आपने क्या करा, जो खुद सी का हिस्सा था वो आधा निकाला पहले, यानी वन बाई टू से मल्टीप्लाई करके पहले आपने कैलकुलेट किया कि भाई इससे कितना लिया जाएगा। यही रहा ना सिचुएशन, बिल्कुल ठीक। अब देखते हैं आगे, लेकिन यहाँ पे मैंने रुपीस में समझाया आपको, अब हम रेशियो की बात करते हैं। सेम ये कहता है मैं हाफ इससे ले लूँगा। जब ये कहता है कि मैं ले लूँगा तो लेने को वर्ड क्या बोलते हैं, टेकन, और टेकन को ही एक्वायर भी बोला जाता है, लेना, ठीक है ना। तो सी कहता है कि भाई मैं कुछ हिस्सा इससे लूँगा, कितना लेगा? अब यहाँ पे बोलता है one by two of one by two, मतलब मैं अपने हिस्से का वन बाई टू इससे ले लूँगा, ठीक है। और ये कहता है इससे कितना लेगा, अब ऑब्वियस है कि वन बाई टू ऑफ, यानी सी के पास जो भी है वन बाई टू इससे ले लेगा और वन बाई टू इससे ले लेगा, कहता है ये, आपको क्वेश्चन में क्लियरली मेंशन होगा। तो मैं बहुत ही साधारण लैंग्वेज में अगर आपको बोलूं तो सी आधा अपने हिस्से का आधा शेयर ए से लेना चाहता है और आधा शेयर बी से लेना चाहता है अपने हिस्से का। दूसरे लैंग्वेज में सेम क्वेश्चन रहेगा, ये कह सकता था कि मैं जो है वन इस टू वन में आधा आधा वन इस टू वन होता है ना, वन इस टू वन में मैं ए और बी से ले लूँगा। समझो इस बात को, क्योंकि इसने कहा कि मैं जो लूँगा वन बाई टू लूँगा किससे, ए से, और वन बाई टू लूँगा किससे, बी से। तो ऑब्वियस बात है कि डिनोमिनेटर सेम है तो रेशियो क्या रिजल्ट बन के आया हमारा वन इस टू वन। तो दोनों बात एक ही है। आपको क्वेश्चन कंफ्यूज करने के लिए बोल सकता है कि वन बाई टू इससे लिया जा रहा है वन बाई टू, या फिर सी अपना हिस्सा इन दोनों से लेगा इस रेशो में, ध्यान से सुनना, यह भी बोला जा सकता है। क्वेश्चन दोनों सेम है बिल्कुल। अब कैसे सॉल्यूशन करें, पहले तो हमें यहाँ पे ये निकालना पड़ेगा कि भाई सी कितना लेगा इससे, तो हम निकालेंगे सी taken from C taken from किससे लेगा भाई, C taken from A. C का पहले से ही वन बाई फोर है, उसका आधा वो ए से लेगा, तो मल्टीप्लाई करके निकालेंगे। जैसे इसके पास मैंने बताया था कि दस रुपए है, आधा लेगा तो वन बाई टू किया था ना आपने, तभी तो पांच आया था, तो यानी ये वन बाई एट ले लेगा ए से। सेम निकालते हैं, सी टेकन फ्रॉम अब बी। अब टेकन की जगह पे आप एक्वायर वर्ड का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो <clears throat> भाई ये हुआ one by four multiply by one by two, यानी आपका वन बाय एट, ठीक है, वन बाय एट। अब पहले सी ने, जब सी को इससे लेना था तो सी ने पहले तो ये निश्चित कर लिया, सी ने सबसे पहले ये डिटरमाइन कर लिया कि भाई मुझे ए से कितना लेना है, भाई मुझे बी से कितना लेना है। तो ये जो दोनों काम है ये वही बताता है कि कितना लेना है, कितना लेना है ए से एंड बी से, ये बताया इसका, ठीक है ना, कितना लेना है हमारा ए से और बी से। आगे स्टेप पे चलते हैं। इसका मतलब अब ए का हिस्सा जो भी था, दस रुपए वाला मैं एग्जांपल कंटिन्यू रखता हूं, दस में से अब आप बताइए कि इससे कितना लेगा, इससे कितना लेगा। मैं कंफ्यूज नहीं कर रहा, मैं कोऑर्डिनेट कर रहा हूं, ये तो समझ में आ गया। तो इसका मतलब सिंपल सी बात था, पांच रुपए ए से लेगा और पांच रुपए बी से लेगा, ए से और बी से। अब मान लो अगर ए के पास पचास रुपए थे पहले से, तो ए के पास बचेंगे कितने इसके लेने के बाद? अगर ए के पास पहले से ही पचास रुपए था और ये बोलता है मैं आपसे पांच रुपए ले लूंगा, तो ए के पास कितने बचेंगे? पैंतालीस। तो सेम मुझे अब अगले स्टेप में यही करना होगा। अगला स्टेप क्या होगा हमारा, ए का new share, A new share, share profit ratio, आप मुझे बताइए कैसे निकालेंगे। अब जो 45 आपने बताया था वो नया था ना, पुराना तो 50 था। तो सिंपल सा लॉजिक है, पहले हम ए का रेशियो लिख लेंगे वन बाई टू, क्योंकि ए का रेशियो क्या है, old ratio one by two, minus जितना दे देगा वही तो क्या, 50 में से 5 जैसे किया था, तो वन बाई एट दे देगा। तो इसका रेशियो क्या बना, अगर हम इसको देखें तो एलसीएम क्या आएगा 8, जिसको समझ में नहीं आता क्रॉस मल्टीप्लाई कर ले, 8 और 2 और मल्टीप्लाई सीधा, ठीक है ना, पता होगा आपको 8 माइनस में 2, तो सिंपल सा मैं तो सिंपल कर देता हूं, 4 माइनस 1 यानी आ गया ये थ्री बाई एट।
जिसको एलसीएम लेना नहीं आता उन बच्चों के लिए मैं सिंपल बताता हूं, ऐसे करना है, eight minus two divided by sixteen, तो ये आ जाएगा हमारा सिक्स बाय सिक्सटीन। और कई बार स्टूडेंट मान लो यहाँ पे फोर बाय अगर एट आता तो मैथमेटिक्स के जो बच्चे हैं वो सोचते हैं four by eight is equal to one by two, काट देते हैं। आप काटना मत, उसको डेसिमल में मत ले जाना, उसको नॉर्मली करते जाना। आगे हम सबसे लास्ट में ये कॉमन वाला पॉइंट करेंगे, ठीक है। तो मैंने क्या बताया कि ए ने इतने, ए का जो न्यू शेयर प्रॉफिट है वो ये है, सेम ऐसे हमें निकालना पड़ेगा बी के लिए। बी का new profit share, new share profit share, अब बताओ बी का क्या होगा। बी का अपना कितना था वन बाई टू, ये देखो, इसमें से माइनस कितना कर लेगा, जितना बी से सी लेगा, तो बी से सी लेगा ये है वन बाई एट। Then हम क्या करेंगे यहां पे बताओ, एलसीएम लेंगे, फिर से आ जाएगा four minus one divided by eight यानी थ्री बाई एट। यानी एक बात तो बच्चे, एक बात तो पक्का हो गया कि ए के पास पहले वन बाई टू हुआ करता था, लेकिन इसने अपने हिस्से में से, इसके हिस्से में से सी ने कुछ हिस्सा ले लिया, सी ने एक्वायर कर लिया, जिसके बाद इसका हिस्सा बचा है थ्री बाई एट। पक्का ना, यही है ना हमारा कंसेप्ट जो है। अब हमें न्यू रेशियो निकालना है, तो न्यू रेशियो के लिए तो आपको बड़े अच्छे से पता है कि हमें क्या करना पड़ता है, डिनोमिनेटर में सेम और सब रेशियो को रख लो। तो new profit sharing ratio, new profit sharing ratio कैसे निकाले बताओ। सबसे पहले हमारा ए का क्या है थ्री बाई एट, बी का क्या है थ्री बाई एट, सी का क्या था वन बाई फोर, इसका तो वन बाई फोर टोटल पता था हमें, ठीक है ना, टोटल पता था वन बाई फोर। तो डिनोमिनेटर में सेम करिए, मल्टीप्लाई टू मल्टीप्लाई टू, तो आंसर क्या आ गया हमारा three is to three is to two. तो ये आ गया हमारा न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो। इसके अंदर भी काफी सारे टाइप है, फ्रॉम है, ऑफ है, तो इसके अकॉर्डिंग अभी हम करेंगे। आप पहले इसको एक बार समझ के नोट करिए, मैं दोबारा कंक्लूड कर देता हूं। ए और बी दो पार्टनर थे, सी वन फोर्थ के लिए आया और सी ने बोला वन बाई टू ऑफ अपने हिस्से का वन बाई टू मैं ए से लूंगा, वन बाई टू मैं बी से लूंगा, या फिर बोल सकता था ये मैं इक्वली दोनों से ले लूंगा।
ठीक है, इक्वली दोनों से ले लूंगा। हुआ क्या, फिर हमने सबसे पहले ये अंदाजा लगाया है स्टेप वन में कि कितना कितना ए से लिया जाएगा, कितना बी से। तो वही लिखा मैंने, C taken from A one by eight आया निकल के, और C taken from B one by eight आया निकल के, ठीक है। सेम ऐसे हमने अब आगे देखा कि भाई जब ए से कितना लेना है और बी से कितना लेना है, जब ये पता चल गया तो अब ए के पास कितना बचा, सेकंड स्टेप। तो ए के पास जो न्यू प्रॉफिट बचेगा, पहले उसका था वन बाई टू, जिसमें से वन बाई एट निकल गए तो बचे थ्री बाई एट। सेम ऐसे बी का और बचा थ्री बाई एट, और सबको सामने रखा रेशियो, डिनोमिनेटर सेम करके और हर में सेम करके सारा हमने ठीक कर लिया, ठीक है। तो अभी और भी हम क्वेश्चन करेंगे, आप एक बार इसको फटाफट से नोट करिए, फिर हम अगले इसी में भी चलेंगे कॉन्सेप्ट पे, ठीक है। नोट करिए आप एक बार। चलिए अब देखते हैं अगले कॉन्सेप्ट को। अब हुआ क्या, फिर से ध्यान दीजिएगा, ए और बी पार्टनर है, एक सी पार्टनर है न्यू, और ए का रेशियो है हमारा सपोज करो वन इज टू वन। मैं सिंपल रेशियो रखता हूं, बाकी कुछ भी हो सकता है, वन इज टू वन। अब सी क्या कहता है, सी का कितना रेशियो है ये नहीं पता हमें। सी ने कहा कि भाई मैं तुमसे लूंगा वन बाई टेन। सी ने कहा कि ए मैं तुमसे ले लूंगा, एक्वायर कर लूंगा वन बाई टेन, लेकिन कहता है यहां पे फ्रॉम, मैं तुमसे वन बाई टेन ले लूंगा, सीधा बोल दिया इसने। पहले क्या था, मैं अपने हिस्से का, तो एक स्टेप यहां रिड्यूस हो जाएगा देखना, और इससे कहता है कि भाई मैं तुमसे ले लूंगा टू बाई टेन। अब बताओ सी के पास कितना आएगा। अब <clears throat> आप सोचो, ध्यान से सुनना, आप सोचो, आप अपने, आपको कितने पैसे चाहिए ये नहीं पता। आपने अपने मम्मी से बोला मम्मी मैं आपसे दो रुपए लूंगा, और अपने पापा से बोला पापा मैं अपने, आपसे मैं पांच रुपए लूंगा। तो बताओ आपके कितने, आपके पास कितने पैसे आए, कितने रुपए आए। तो सिंपल, मम्मी से दो रुपए, पापा से पांच, टोटल सात। ठीक है, मुझे जवाब देना, ठीक है। आपके मान लेते हैं कि ये और ये बना देते हैं हम ठीक है, पहले से ही राम के पास, मुझे जवाब देना, राम और सीता और आपका नाम लव, तो समझ गए होंगे लव कौन है इसका, बताओ। राम और सीता है तो लव इनका कौन है? इनका सन है। तो राम और सीता और ये इसके सन है। राम ने क्या कहा, राम के पास पहले से सौ रुपए हैं और सीता का पहले से ही दो सौ रुपए हैं। भाई सही बात है, पहले से दो सौ रुपए है इसके पास, ठीक है ना। <coughs> लव जो है इसके पास पहले से कितने हैं? सौ रुपए। समझिएगा बस, समझने के बाद आप रेशो में कोई दिक्कत नहीं आएगी कभी आपको। दो सौ रुपए। अब ये कहता है पापा मैं आपसे बीस रुपए लूंगा, तो इसने कहा कि मैं आपसे बीस रुपए लूंगा और बोला मम्मी मैं आपसे भी पंद्रह रुपए लूंगा। तो अब मुझे बताइए कि लव के पास कितने पैसे हैं, लव के पास कितने पैसे, कितने रुपए है? क्या आप यहां पे इसको कैलकुलेट कर सकते हो? बहुत ही आसान सर, इसके पास जो इसने इससे लिया और जो इसने राम से लिया, यानी इसके पास 20 प्लस में 15, इसका मतलब इसके पास 35 रुपए हैं। चलो आपको इसका हिस्सा पता चल गया। कैसे पता चला? जब आपने जोड़ दिया। अब मुझे बताइए राम के पास कितने बचे हैं? सर राम के पास कितने? 100 थे, जिसमें से 20 दे दिए तो इसके पास बचे कितने? 80। और सीता के पास थे कितने? 200, 200 में से 15 दे दिए तो इसके पास बचे 185। न्यू रेशो क्या हुआ बताओ, किस किस के पास कितने कितने रुपए है? तो न्यू रेशो जो आया, न्यू पैसे किसके पास कितना है, तो राम के पास 80, सीता के पास 185 और लव के पास 35। लव ने ये नहीं बोला मेरे पास इतने रुपए हैं मैं तुमसे लूंगा, लव के पास कितने? 35। अब सेम सिचुएशन, सी इससे बोलता है कि मैं तुमसे दो बटा दस ले लूंगा और तुमसे एक बटा दस ले लूंगा, तो सी का हिस्सा बता सकते हो क्या? सी के पास कितना होगा? कैसे बताया था? Simple, one by ten plus two by ten, यानी इसका हिस्सा है थ्री बाय टेन।
यही प्रोसेस हुआ ना। अब जब इसका थ्री बाय टेन हो गया तो अब मुझे बताइए ए का शेयर क्या होगा? सर ए का यहाँ पे कैसे निकाला था हमने? ए का जो उससे लिया था माइनस कर दिया था, सिंपल। यानी ए का रेशियो निकलेगा, ए का पहले पता करो कितना है, तो ए का था हमारा वन बाई टू, तो वन बाई टू माइनस में वन बाई टेन और वन बाई टू माइनस में टू बाई टेन। यानी ए का शेयर निकालू अगर मैं, ए का new share, A's new share, A का न्यू शेयर तो वन बाई टू तो था, इसके पास सौ थे, माइनस क्या करा था जितना दिया जा रहा है वन बाई टेन। समझ में आई बात आपको? सेम ऐसे मैं निकाल सकता हूं बी का न्यू शेयर, न्यू शेयर कैसे निकाला जाएगा? वन बाई टू बी के पास खुद का है, जैसे सीता के पास था, उसमें से माइनस कर दिया जो उसको दे रहा है, तो कितना माइनस कर रहा है? माइनस टू बाई टेन। यहां पे बात ध्यान में रखने वाला है कि हमारे पास ये फ्रॉम गिवन है, फ्रॉम में हम डायरेक्टली माइनस कर देते हैं। तो <coughs> इस एग्जाम्पल को मैं हटाने जा रहा हूं, इस एग्जाम्पल को मैं हटा रहा हूं मैं, ठीक है, ये लो इस एग्जाम्पल को हटा दिया, आप पॉज करके नोट कर सकते हो। अब होगा क्या, इसका शेयर, इसका शेयर कैसे करेंगे जब माइनस होगा, तो देखो एक स्टेप हट गया, कितना एक्वायर करेगा ये टेंशन तो खत्म। स्टेप हमारा जो था पहले क्या था, पहले हमारा टेकन वाला स्टेप था कि कितना टेकन लेगा, पिछले अगर रजिस्टर में देखो, उसके बाद था न्यू शेयर, तो ये वाला फ्रॉम आते ही ये टेकन वाला टेंशन खत्म, क्योंकि आपको गिवन है। अब कहता है यहां पे इसका रेशियो अगर निकालू तो एलसीएम क्या आएगा हमारा टेन, और ये फाइव माइनस में वन यानी फोर बाय टेन। इसका निकाले तो एलसीएम टेन और फाइव माइनस टू यानी थ्री बाय टेन, रेशियो पता चल गया। सी का रेशियो हमें नहीं पता था, पहले से ही पता चल गया हमें सी का रेशियो है कि नहीं, हमें सी का रेशियो पहले से पता चल गया ना, तो सी का रेशियो तो हमें पता है भाई थ्री बाई टेन, तो अब न्यू रेशियो निकाल सकते हैं क्या? Yes, new ratio, new profit sharing, sharing ratio. अब ती फर्म का निकाल रहे हैं, ए का, बी का और सी का। ए का क्या है फोर बाई टेन, बी का क्या है थ्री बाई टेन और सी का थ्री बाई टेन। अब डिनोमिनेटर तो ऑलरेडी पहले से ही सेम है, तो क्या हमें कुछ करना है? नहीं। तो answer is four is to three is to three. तो इस क्वेश्चन में क्या था कि पहले से ही न्यू पार्टनर कहता है हमें कितना एक्वायर करना है। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी आपको बुक में मैं बताऊंगा, जैसे कि इलस्ट्रेशन नंबर थ्री तक कर लिए थे, फोर फाइव इसी टाइप के मिलेंगे जो करने हैं। तो एक बार फटाफट आप इसको नोट करिए, इसके बाद हम आगे देखते हैं।
कर लिया नोट? कई बार ऐसा भी हो सकता है आपके सामने कि सी का बता दे कि थ्री बाई टेन है और ये भी बता दे कि टू बाई टेन इससे लेंगे। जैसे कि मैं क्या कहना चाहता हूं, सपोज करो सी का मैंने बता दिया कि थ्री बाई टेन के लिए ये आता है और ये बोल दे कि मैं two by ten from B से लूंगा and one by ten from B से लूंगा, तब तो ये सिचुएशन है। लेकिन अगर यही बोल दे two by ten of C taken from B, sentence देखना, एक तो फ्रॉम बोला डायरेक्टली, अब कुछ बच्चे ने कंफ्यूज हो जाएंगे सर फ्रॉम और ऑफ में, मैं दोनों सेंटेंस यहां पर लिख देता हूं ताकि कोई दिक्कत ना हो। देखो ये सेंटेंस क्या था, थ्री बाई टेन के लिए लिया है, इसने बोला one by ten taken from A and two by ten taken from B, simple. लेकिन अगर कुछ इस तरीके से होता one by ten of his share taken from A and three by ten of his share taken from B. आप सबको इतनी नॉलेज है, आप बताइए दोनों में क्या डिफरेंस है? दोनों में कोई डिफरेंस है या नहीं है? बिल्कुल है। ये कहता है कि मैं वन बाई टेन his share अपने हिस्से का और थ्री बाई टेन अपने हिस्से का, यानी इसका हिस्सा कितना है टोटल थ्री बाई टेन, तो इसका वन बाई टेन इससे लेगा। मतलब अब हमें पहले मल्टीप्लाई करके देखना पड़ेगा कि कितना लिया जाएगा। सेम यहां पे थ्री बाई टेन, तो किसका थ्री बाई टेन का मल्टीप्लाई थ्री बाई टेन यानी नाइन बाई टेन। तो समझ पा रहे हैं क्या आप? तो यहां पे सॉरी नीचे हंड्रेड होगा, मैंने तीस कर दिया, हाँ हंड्रेड, ठीक है। तो इसके अंदर कहता, मैं एक बार कहता हूं कि भाई मैं तेरे से दस रुपए ले लूंगा, तो सिंपल भाई मैं दस रुपए माइनस कर दूंगा। मैं बोलता हूं अपने हिस्से का, मेरा सौ रुपए है उसका मैं आधा तेरे से लूंगा, तो मैं पहले कितना लूंगा ये तो पता करूं। तो जब ऑफ आ जाए तो मल्टीप्लाई करते हैं और फ्रॉम के अंदर डायरेक्टली माइनस कर देते हैं। बाकी आपको समझना पड़ेगा, माइंड कैलकुलेट करोगे तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये सेंटेंस भी अब देखो यहाँ पे क्या था, यहाँ पे थोड़ी ऐसे करूंगा कि मैं अपने हिस्से का सीधा वन बाई टेन किससे ले लेंगे, ए से, जो कि इस वाले सिचुएशन में रहा है मेरे साथ। और यहाँ मैंने थ्री कर दिया है तो चलो यहाँ टू कर देता हूँ, चलो कोई दिक्कत नहीं, एग्जाम्पल है। अब नोट करिए, फिर और भी एक क्वेश्चन करेंगे, मजेदार क्वेश्चन, ठीक है, नोट करिए फटाफट।
एक क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे है, देखिए कहता है यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एक तरीके से, आपके बुक में भी होगा, फिर भी आपके स्क्रीन के सामने आ रहा है। देखिए कहता है X and Y are partner sharing profit ratio three is to two. X और वाई पार्टनर है और शेयरिंग प्रॉफिट रेशियो है three is to two. Z is admitted as a new partner one third share profit, और Z को एडमिट किया एज अ न्यू पार्टनर और वन थर्ड शेयर के लिए आता है। तो अगर मैं इसका समरी बनाऊं तो समरी में कहता है कि A और B, X और Y पार्टनर है और Z one third. Z were gifted to him by X, और Z को गिफ्ट दे दिया X ने। X बोलता है भाई मैं दे दूंगा, और कितना गिफ्ट देता है, one by third of Z। Z का जो भी हिस्सा था उसका वन बाय थर्ड गिफ्ट दे रहा है। यहां पे कौन, यहां पे X। बैलेंस जो बच गया X और Y से इक्वली एक्वायर कर लिया जाएगा। तो इसका सॉल्यूशन क्या होगा, देखिए क्वेश्चन में कहने का मतलब है X और Y पार्टनर है, ठीक है, X और Y पार्टनर है और इनका रेशो जो दे रखा था X और Y का वो था आपका three is to two, three is to two. Now new partner coming Z, जिसका शेयर है आपका Z का शेयर वन बाय थर्ड, ठीक है, Z का शेयर है वन बाय थ्री, तो X और Y है। अब कहता है कि X मैं ना इसको गिफ्ट दूंगा, मैं इसको गिफ्ट दूंगा वन बाय थर्ड। तो यहां पे बच्चों की कंफ्यूजन है, सर Z वन बाय थर्ड के लिए अगर आया था और Z को जब वन बाय थर्ड मिल ही गया तो बात ही खत्म है। तो Z जब वन बाय थर्ड के लिए आया था तो ये क्या कहता है, of his share, his share. तो अब बताइए समस्या है कि नहीं? अब बताइए डायरेक्टली माइनस हो जाएगा या पहले मल्टीप्लाई करना पड़ेगा? पहले मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यानी कहने का मतलब है टोटल के जो है one by three multiply one by three यानी वन बाय नाइन, ये तो मिल जाएगा किससे, फ्रॉम एक्स से, एक्स से ले लेगा। बैलेंस जो बचा, बैलेंस कितना बच गया इसका, वन बाय थ्री में से वन बाय नाइन तो मिल चुका है, तो बैलेंस है Balance one by three minus one by nine, समझ रहे हो ना? देखो अगर आपके पास दस रुपए है, मैं बोल रहा हूं दो रुपए मैं दे दूंगा, हटाओ, बाकी तुम उन दोनों से ले लो या बाकी का तुम देख लो। तो दस में से दो अगर दे दूंगा तो बचे आठ, तो सेम वही तो कर रहा हूं। वन बाई थ्री में से वन बाई नाइन माइनस करेंगे तो क्या आएगा हमारा बताइए, एलसीएम नाइन और ये थ्री माइनस वन यानी टू बाय नाइन है कि नहीं। <coughs> और वैसे भी सिंपल सा देखो, इनका वन बाई थ्री है तो इन दोनों का, क्योंकि इसी में से तो माइनस करा है, तो दोनों का जोड़ वन बाई नाइन प्लस में two by nine is equal to three by nine, और उसको और सिंप्लीफाई करेंगे तो वन बाई थ्री आ जाएगा। अब जो वन बाई थ्री ये है, सॉरी टू बाई नाइन जो ये है, इसमें भी क्या कहता है क्वेश्चन में कि इसमें से ये क्या करेगा z, कुछ हिस्सा x से लेगा और कुछ हिस्सा y से लेगा। कौन कहता है ये? Z। अब कितना हिस्सा x से लेगा, कितना हिस्सा y से लेगा बैलेंस में, कहता है इक्वली। इसका मतलब टू बाई नाइन का आधा, टू बाई नाइन इक्वल का मतलब हमेशा आधा होता है, टू बाई नाइन का आधा x से लिया जाएगा और टू बाई नाइन का आधा y से लिया जाएगा। इसका मतलब टू बाई नाइन का आधा होगा हमारा टू बाई एटीन, और यहां पे भी टू बाई नाइन का आधा होगा हमारा टू बाई एटीन। तो बहुत ही सिंपल वर्ड है, सिंपल वर्ड की मैं बात करूं तो two by eighteen, two by eighteen, ठीक है, यानी <coughs> x अगर ध्यान से देखो तो x वन बाई नाइन देगा z को और x टू बाई एटीन देगा z को। क्या सर दो दो बार देगा? बिल्कुल हाँ बच्चे, x दो बार देगा किसको? Z को। एक बार देगा वन बाई नाइन और एक बार टू बाई एटीन, और z y जो है वो सिर्फ देगा टू बाई एटीन। तो क्या सर z एक बार ही देगा? बिल्कुल, इसमें कोई ऐसी दो राय नहीं है, कोई भी पार्टनर कैसा भी एग्रीमेंट कर सकता है। तो यहां पे अब हमें ये पता चल गया, देखो क्या पता चला, सिंपली अगर मैं इसको राइट करके पूरा मैं लिखूं तो मैं लिख सकता हूं यहां पे <coughs> कि यहां पे सिंपली ये बताओ टू बाई एटीन जो है ये पूरा कैलकुलेट हो चुका है ना, तो यहां पे आएगा आपका x टेकन, या फिर मैं x का न्यू शेयर निकालूं अगर, x new share, new share, तो आप मुझे जवाब देना x के पास है कितना पहले से, थ्री बाय फाइव। अब x दो बार देगा, एक बार देगा वन बाय नाइन, खुद बोल रहा है ना मैं गिफ्ट दे रहा हूं, ये गिफ्ट है, इसने बोला है गिफ्ट, वन बाई नाइन थोड़ा नीचे लिख देता हूं, ठीक है। X, X new share, X का कित क्या था हमारा पहले से, three by five minus one by nine अपनी मर्जी से दे रहा है और वो एक्वायर कितना कर रहा है, टू बाई एटीन। तो देखो ये दोनों माइनस कर दिया, एक बार में ही काम खत्म। अब तीन का तो एलसीएम लेना तो पता ही है कैसे लेते हैं एलसीएम, है ना। यहां पे सॉल्यूशन क्या आएगा, एलसीएम आ जाएगा हमारा, सोचो कॉमन क्या है, <coughs> कॉमन हमारा देखो 18 तो है नहीं, कुछ ऐसा कॉमन निकालो जो कि आ जाए। 90 हो सकता है, मैं 90 ले लेता हूं, ठीक है, 90। तो 90 में अगर मैं निकालूं तो 90 कितनी बार में, ये कितना आएगा हमारा, 90 आएगा पंद्रह एटीन और एटीन इंटू थ्री फिफ्टी फोर, और यहां आएगा टेन माइनस टेन, थोड़ा यहां पे आ जाएगा माइनस फाइव टेन, ठीक है ना। मैंने कैसे लिया एलसीएम पता चला, 90 लिया, अठारह बार अठारह पंचे नब्बे, तो अठारह बार में जाएगा, अठारह तिया चौवन और नौ दस बार में जाएगा तो दस, अठारह पांच बार में जाएगा दस। आप सभी को पता है एलसीएम कैसे लेंगे। तो ये आ गया हमारा थर्टी फोर बाय नाइनटी। ये किसका निकला है हमारा, एक्स का, ठीक है। ऐसे ही वाई का निकाल लेते हैं। वाई न्यू शेयर, इसका तो बड़ा ही आसान है। वाई का न्यू शेयर क्या होगा, पहले से इसके पास है टू बाय फाइव माइनस क्या करेंगे बताओ, माइनस क्या करेंगे, अरे बताओ मुझे क्या माइनस करेंगे, माइनस करेंगे टू बाय एटीन। एलसीएम क्या आएगा अगेन नाइनटी, और ये आ जाएगा हमारा अठारह छत्तीस, और ये आ जाएगा अठारह पांच माइनस दस, तो छब्बीस बटे में नब्बे, है कि नहीं। तो x का नए वाला रेशो, y का नए वाला रेशो, z का तो पता ही है भाई वन बाई थ्री था, वन बाई थ्री को ही तो तोड़ मरोड़ किया था इसने। तो थोड़ा सा मैं अगर आपको कंफ्यूजन है तो मैं इसको बॉक्स में बना देता हूं जो तोड़ मरोड़ किया था, ठीक है। आ जाओ भाई बॉक्स में आ जाओ। ये, ये हिस्सा तो वर्किंग नोट था जो तोड़ मरोड़ किया था हमने, z का तो बाकी वन बाई थ्री ही था। अगर आप जानना चाहते हो सर ये इतना सारा करने के बाद मुझे तो गड़बड़ लग रहा है, तो आप जोड़ के देखिए ना, वन बाई नाइन लिया प्लस टू बाई एटीन और प्लस में टू बाई एटीन, तो आपको रिजल्ट आएगा वन बाई थ्री। आप प्लस करिए, कॉमन लीजिए, वही आएगा जवाब।
अब हमारा रेशियो निकालते हैं, किस किस का, एक्स का, वाई का एंड जेड का। एक्स का क्या आया भाई, एक्स का आया thirty four by ninety. Y का क्या आया भाई बताओ, वाई का क्या आया, एक्स का कितना आया थर्टी फोर बाई नाइनटी और वाई का क्या आएगा, वाई का हमारा ये है ट्वेंटी सिक्स बाई नाइनटी और जेड का वन बाय थ्री। तो नाइनटी के लिए किससे मल्टीप्लाई करें, थर्टी और थर्टी, डिनोमिनेटर सेम हो गया। अब रेशियो क्या निकल के आया हमारे पास, रेशियो निकल के आया, इसको लाल मार्कर से लिखते हैं, चौंतीस इस टू छब्बीस इस टू तीस। अब क्या इसमें से कॉमन लिया जा सकता है? अब यहां छोड़ दो, हंड्रेड एंड वन परसेंट ठीक है। अब कॉमन लेना चाहते हो, देखो यहां पे क्या कॉमन आएगा भाई, क्या टू कॉमन आ जाएगा। तो इसका आंसर आप लिख सकते हो seventeen is to thirteen is to fifteen, ये भी आंसर लिख सकते हो कॉमन अगर आ जाए तो। तो आप फटाफट से देखिए कितना ही, अ, मजा आ गया इस क्वेश्चन को देख के तो, और आपके सामने मैंने स्क्रीन पे पहले दिखा भी दिया था, तो बहुत ही एक अच्छा क्वेश्चन था ये, इसको हमने देखा। अब इसको फटाफट नोट करिए, आपके बुक में भी मिल जाएगा इलिस्ट्रेशन में। मैं, अ, इलिस्ट्रेशन में कौन सा होगा आपका, आप देखना इलिस्ट्रेशन शायद एट है, एट नाइन के आसपास देखना, टी एस ग्रेवाल के बुक में एट नाइन के आसपास, वहां भी मिल जाएगा। बाकी मैंने क्वेश्चन डिस्प्ले कर दिया है, करना आपने है, ठीक है ना। तो इसको फटाफट से नोट करिए, फिर एक और बेहतरीन क्वेश्चन देखेंगे हम इसी से रिलेटेड। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। अब ये मैं अपने कुछ एग्जाम्पल मैं खुद के भी लिख देता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए थोड़ा। ए है, बहुत बड़ा ए बन गया ये तो, बी और ये सी है, ए बी और सी, ए बी और सी। अगर मैं ए के हिस्से की बात करूं, इनका one is to one, sir one is to one ही क्यों लेते हो, ये आसान है ना थोड़ा सा, कैलकुलेशन थोड़ा इजी हो जाता है बस, ठीक है। सी जो है वो वन बाई फाइव के लिए आता है। आपके बुक में इस टाइप का क्वेश्चन जो होगा, आ, आपका एक क्वेश्चन होगा जिसमें बहुत सारे पार्ट्स गिवन हैं ए बी सी डी, उसमें मिल जाएगा आपको, उसका ये बी पार्ट है शायद, वन बाय फिफ्थ के लिए आता है, ठीक है। सी कितने के लिए आता है, वन बाय फिफ्थ। समझ में आई बात आपको? सी क्या कहता है, सी कहता है कि मैं अपने हिस्से का C acquire, C acquire from A one fifth. C acquire करता है ए से वन फिफ्थ। देखो इसका हिस्सा ए है और वो from C acquire from A one fifth of his share. अब यहाँ तो फ्रॉम और ऑफ दोनों आ गया, तो आप सेंटेंस पे भी देखेंगे ना, थोड़ा सेंटेंस भी, वो तो बस मैंने एक समझाने के लिए कई बार पॉइंट क्लिक ना हो तो इस तरीके से देख सकते हैं। यहाँ पे सी बोलता है मैं ए से लूँगा एक बटा पांच of his share, of his share मतलब अपने हिस्से का, and balance, balance by, balance लिया जाएगा बी से, बैलेंस बाय बी या बैलेंस फ्रॉम बी। समझ में आया? इसका सॉल्यूशन देखते हैं एक बार, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। तो सबसे पहले मैं इसका वर्किंग नोट देखूँ, कैलकुलेशन। देखो <coughs> मैंने देखा पहले ए से कितना लिया जाएगा और बी से कितना लिया जाएगा, इसकी हम चर्चा कर लें। तो इसका वन बाई फाइव किसका है, वन बाई फाइव किसका है, ये हिस्सा है किसका है, सी का। अब वन बाई फाइव का वन बाई फाइव लेगा सी किससे, ए से, है ना। तो मल्टीप्लाई वन बाई फाइव यानी वन बाई ट्वेंटी फाइव ए से लिया जाएगा, बाकी जो बच गए बी से लेगा। तो टोटल इसका था वन बाई फाइव किसका, सी का, इसमें से वन बाई ट्वेंटी फाइव इसने इससे ले लिया। आप ऐसे समझो ना, आपको, आपके पास टोटल बीस रुपए हैं और आपने बोला कि इसमें से वन फोर्थ मैं ले लूँगा अपने पापा से, बाकी मम्मी से ले लूँगा। तो वन, आपके पास बीस रुपए और बीस रुपए का वन फोर्थ किससे ले लोगे आप, अपने हिस्से का, पापा से। तो कितने ले लोगे पापा से, पाँच रुपए, बाकी बचा हुआ मम्मी से ले लोगे। तो कैसे निकालोगे, बीस माइनस में पाँच यानी मम्मी से लोगे आप पंद्रह। तो सेम वही कहानी है यहाँ पे, आपके पास था कितना वन बाई फाइव, उसमें से कितना ले चुके हो वन ट्वेंटी फाइव, तो आपके पास ये बचा, तो एलसीएम क्या आएगा पच्चीस, और यहाँ अगर हम सॉल्व करें एलसीएम आ गया ट्वेंटी फाइव, और इसको और सॉल्व करें तो पाँच माइनस में एक यानी फोर बाय ट्वेंटी फाइव। ठीक है, चलिए न्यू रेशियो निकालते हैं। <coughs> ए का पहले न्यू रेशियो न्यू शेयर ए का है कि क्या वन बाई टू माइनस कितना इससे ले लेगा वन बाई ट्वेंटी फाइव। सेम ऐसे निकाल लेते हैं, बी का न्यू शेयर, सी का तो पता ही है भाई, बी का वन बाई क्या था पहले वन बाई टू, कितना माइनस कर लेगा four by twenty five, four by twenty five. तो आंसर क्या होगा हमारा, एलसीएम आएगा हमारा कितने पचास, पचास तो पच्चीस माइनस में दो, तेईस बटे पचास, है ना। थोड़ा वो मिक्स मत करना, इसके लिए यहां कर रहा हूं। एलसीएम पचास और पच्चीस माइनस में दो चार चार आठ, तो ये आ गया हमारा सत्रह बटे में पचास, ठीक है। एक का आ गया तेईस बटे पचास और एक का आ गया हमारा सत्रह बटे में पचास। क्लियर। अब न्यू रेशियो निकालिए सिंपल, ए का, बी का और सी का। ए का क्या है तेईस बटे पचास, बी का क्या है सत्रह बटे पचास और सी का क्या है भाई, सी का है वन बाई फिफ्थ। सबको इन दोनों को अगर जोड़ो तो तब भी बनता है, तो मल्टीप्लाई डिनोमिनेटर सेम करने के लिए दस दस से सब हो गए पचास नीचे के। तो अब क्या करा जाए, हमारा जो आंसर निकल के आया, हेंस आंसर जो है हमारा वो है तेईस इस टू सत्रह इस टू दस, ठीक है, तेईस सत्रह इस टू दस। समझ में आई बात आपको? एक और क्वेश्चन हमने किया, मैं जब आप वीडियो क्लासेस देख रहे हो तो मैं नहीं चाहता है कि आपको मुझे फोन करने की जरूरत पड़े, इसलिए मैं सारे ही के सारे ही कॉन्सेप्ट लेके चलूंगा और एक एक कॉन्सेप्ट लेके चलूंगा और गारंटीड है। फिर भी डाउट आता है तो मैं हूं, क्योंकि किसको किस पॉइंट में डाउट आ सकता है हम नहीं कह सकते, तो गारंटीड अगर डाउट आता है तो मैं आपके साथ हूं और सारा पॉइंट लेके चलूंगा मैं, ध्यान रखिएगा आप आपके बुक के। इस टाइप का क्वेश्चन मैंने बोला आपका, अ, मेरे ख्याल प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स आठ या नौ देखना जिसमें मल्टीपल पार्ट्स होंगे, उसका बी पार्ट इस टाइप का क्वेश्चन होगा, तो उसे आप होमवर्क में करेंगे सेम। तो मैं बताता भी जा रहा हूं, आप सबके पास टी एस ग्रेवाल की बुक है तो कोई समस्या ही नहीं होने वाली। और जो दिल्ली से बाहर के पर्सन है उसके लिए मैं बोलना चाहूंगा आप भी टी एस ग्रेवाल की बुक ले सकते हैं, सीबीएसई का सारा सिलेबस उसी के ऊपर बेस्ड आता है हमारा। आप टी एस ग्रेवाल की बुक ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं, अमेजन वगैरह फ्लिपकार्ट वगैरह पे मिल जाता है और आपके नियरेस्ट बुक स्टोर पे जाके ले सकते हैं, ठीक है। तो आप इसको एक बार नोट करिए, फिर हम आगे देखते हैं।
एक सामने स्क्रीन पे क्वेश्चन देखिए आपके सामने। क्वेश्चन में क्या कहता है, कहता है यहाँ पे कि आपके तीन पार्टनर है। ये डाउट आया था एक बच्चे का और बोला सर ये डाउट है सॉल्व करा दो, तो इसलिए मैंने पिछले साल की बात है ये। कहता है ए बी और सी तीन पार्टनर है और थ्री फाइव थ्री टू रेशो दे रखा है इसका, दे एडमिट डी। तो मैं अगर यहाँ पे लिखूं तो तीन पार्टनर वाला, अभी तक तो दो वाला कर रहे थे, ए बी और सी, और रेशो जो मैंने बताया था वो रेशो क्या है हमारा five three two, five is to three is to two. इस रेशो के बाद कहता है ये आगे डी एडमिट थ्री बाई टेन, एक पार्टनर और आ गया डी जिसको थ्री बाई टेन के लिए एडमिट किया गया। आगे कंटिन्यू में क्वेश्चन में क्या कहता है, कहता है कि which share of profit which he acquire from A B and C ratio, और ये थ्री बाई टेन लेगा किससे, ए से लेगा, बी से लेगा और सी से लेगा, लेकिन एक पर्टिकुलर रेशो में लेगा two is to two is to one इसमें लेगा। क्या आपको फर्स्ट एग्जाम्पल याद आ रहा है? बिल्कुल सेम वैसा ही है, यानी तीन पार्टनर है और तीनों पार्टनर बोलता है डी से, डी एडमिट हो रहा है थ्री बाई टेन के लिए और थ्री बाई टेन ये इस रेशो में लेगा। याद हो थ्री बाई टेन अगर वन इस टू वन में था तो वन बाई टेन और one by one by two और वन बाई टू करके करा था हमने। अब मैं आपको पांच मिनट का टाइम देता हूं, पांच तो ज्यादा हो गया, खैर आप तो बड़े ही आ, समझदार बच्चे हो, आपको दो मिनट का टाइम देता हूं, आप करके दिखाओ फटाफट। दो मिनट का टाइम है आपके पास, सॉल्यूशन फिर मैं करूंगा। ए बी सी पार्टनर है, डी न्यू पार्टनर आ गया और वो two is to two is to one के रेशो में अपना हिस्सा एक्वायर करेगा from A B and C. किसी का आंसर आया?
नहीं आया? चलो मैं करके दिखाता हूं। कुछ बच्चों का आ गया है आंसर, कुछ बच्चों का रहता है, फिर भी मैं कर देता हूं, ज्यादा टाइम ना लेके। देखो <coughs> ए बी और सी तीन पार्टनर है, रेशियो। सबसे पहले हमें ये डिसाइड करना है कि भाई डी तुमसे कितना लेगा, डी बी से कितना लेगा, डी सी से कितना लेगा, ये डिसाइड करना है हमें, ठीक है ना। तो हमने लिखा डी टेकन, टेकन फ्रॉम, सबसे पहले डिसाइड करो किससे, ए से। तो भाई डी का खुद का हिस्सा थ्री बाई टेन, ए से कितना लेगा वो, ए से लेगा two two four five, two by five, तो multiply two by five. Same ऐसे हम निकालेंगे डी टेकन फ्रॉम किससे, बी से, तो डी का खुद का थ्री बाई टेन था और अपने हिस्से का कितना लेगा, टू बाई फाइव इससे लेगा। सेम ऐसे निकाले डी टेकन किससे करेगा हमारा, सी से, तो कितना आएगा हमारा थ्री बाई टेन तो खुद का था, मल्टीप्लाई बाय वन बाई फाइव। समझ रहे हो ना बात, ये रेशियो मल्टीप्लाई कर दिया। पहले एग्जाम्पल को देखिए, वहां भी वन इस टू वन लिखा था तो वन बाई टू करके ये स्टेप लिया था हमने। इसका आ जाएगा हमारा, मल्टीप्लाई करते हैं तो थ्री सिक्स बाई फिफ्टी, इसका आ जाएगा सिक्स बाई फिफ्टी और इसका आ जाएगा थ्री बाई फिफ्टी। इसका मतलब जो डी है वो कहता है कि मैं ए से लूंगा सिक्स बाई फिफ्टी और बी से लूंगा सिक्स बाई फिफ्टी और सी से लूंगा थ्री बाई फिफ्टी, ठीक है। तो चलो हम अब न्यू रेशो निकाल दे किसका, हम निकालते हैं ए का as new share. New share क्या आएगा, ए के पास पहले से है हमारा फाइव बाय पांच और तीन आठ और दो दस, फाइव बाय टेन माइनस में सिक्स बाई फिफ्टी, तो रिजल्ट इज फिफ्टी एलसीएम, ठीक है। जब हमारा मल्टीप्लाई होता है तो डायरेक्ट कर देते हैं और माइनस प्लस में एलसीएम लेना पड़ता है, तो पांच पच्चीस माइनस छः है कि नहीं, तो ये आ गया हमारा कितना पच्चीस माइनस छः, तो उन्नीस बट्टे में पचास, नाइनटीन बाई फिफ्टी, ठीक है। सेम निकालते हैं बी का न्यू शेयर, बी का न्यू शेयर, तो बी का न्यू शेयर क्या आएगा, पहले से बी का क्या है बताओ, थ्री बाय टेन है, जिसमें से सिक्स बाय फिफ्टी ये वाला ये इससे ले लेगा, then LCM is fifty, ten, five, fifteen, Fifteen minus six, nine by fifty. अब सी का निकाल लेंगे। सी का हमारा न्यू शेयर क्या होगा? सी का पहले से है टू बाई टेन, माइनस में क्या है लेगा C, three by fifty, three by fifty, three by अगर फिफ्टी लेता है इससे तो एलसीएम क्या आ गया बताइए, फिफ्टी। फिफ्टी एलसीएम अगर आ जाता है तो ये क्या होगा, टेन फाइव टेन माइनस में थ्री, सेवन बाई फिफ्टी। अब सबका रेशो पता चल गया, न्यू रेशो क्या आएगा बताइए, न्यू रेशो क्या आएगा, न्यू रेशो होगा, अभी कुछ में ना sacrificing ratio भी हो सकता है तो उसे हम बाद में डिस्कस करेंगे, मतलब अगली क्लास के अंदर, या हो सकता है कि इसी के अंदर कवर हो जाए, लेकिन वो थोड़ा सा अलग, पहले हम न्यू रेशो सीख रहे हैं। तो सबसे पहले ए का न्यू रेशो 19 बाई फिफ्टी, बी का, सी का और डी का, ये लेना है ना, तो ए का 19 बाई फिफ्टी, बी का 9 बाई फिफ्टी, सी का 7 बाई फिफ्टी और डी का 3 बाई टेन। अब हमें अगर डिनोमिनेटर में सेम लेके चलना है तो multiply by five, multiply by five दिख रहा है ना आपको, मल्टीप्लाई बाय फाइव और मल्टीप्लाई बाय बाय फाइव। इसका मतलब हमारा जो रिजल्ट निकल के आया nineteen is to nine is to seven is to fifteen, ये हमारा न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो निकल के आ गया nineteen nine seven is to fifteen. किसी को दिक्कत? तो बड़ा ही सिंपल था, इस तरीके का भी क्वेश्चन हो सकता है, तीन पार्टनर का जरूरी नहीं है कि दो पार्टनर का ही हो। तो मैं दोबारा कंक्लूड करूं तो तीन पार्टनर थे और डी थ्री टेन के लिए आ रहा है, डी बोलता है मैं एक्वायर करूंगा इस रेशो में इन तीनों से। एक बच्चे का डाउट है कि सर ऐसा भी हो सकता है क्या कि डी सारा का सारा हिस्सा ए से ले ले? मैंने बोला डेफिनेटली हो सकता है। तब क्या करेंगे, तो हम बी के रेशो को नहीं छेड़ेंगे, सी के रेशो को नहीं छेड़ेंगे, जैसे कि मैं यहां बताना चाहता हूं आपको, ये एक्स्ट्रा पॉइंट है। मान लो अगर ये डी बोलता है कि मैं सारा हिस्सा लूंगा ए से, तो ए का न्यू शेयर निकालोगे आप, है ना। ए का पहले से फाइव बाई टेन था, उसमें से माइनस कर दोगे थ्री बाई टेन, तो ए का बच गया टू बाई टेन। और बी का शेयर अगर मैं बताऊं तो कुछ तो हुआ नहीं उसके साथ, तो उसका तो थ्री बाई टेन ही रहा। सी के शेयर के साथ भी कुछ नहीं हुआ तो टू बाई टेन रहा। और डी का शेयर हमें पता ही है क्या है, थ्री बाई टेन। आप कॉमन ले सकते हो इजीली आप, इसके नीचे भी two by ten, three by ten, two by ten, three by ten, तो जो रिजल्ट निकल के आएगा वो आएगा two is to three is to two is to three, ये निकलेगा।
क्या सर डी सिर्फ इन दोनों से ले सकता है? बिल्कुल हो सकता है। क्या सर डी सिर्फ इससे ले सकता है? ये भी पॉसिबल है। तो आपको तो बस क्वेश्चन देखना है, जो बोला स्टेप बाय स्टेप करते जाओ, आपको रिजल्ट मिल जाएगा। तो ये when taken और एक्वायर के हमने मैक्सिमम क्वेश्चन करने की कोशिश करी है। अब हम अगला कॉन्सेप्ट देखेंगे सरेंडर वाला। आप एक बार इसको नोट करिए, फिर हम सरेंडर वाले टॉपिक पे चलते हैं। फटाफट से इसको नोट करिए आप। हाँ जी बच्चे, <coughs> अब हम कॉन्सेप्ट समझते हैं व्हेन गिवन और सरेंडर में क्या फर्क है। ये थर्ड है और एक तरीके से लास्ट, उसके बाद मिसलेनियस में कुछ हम एक्स्ट्रा क्वेश्चन करेंगे। इसमें होगा क्या मेनली, मान लीजिए ए है और मान लीजिए बी है और सी है, रेशियो वन is to one, और सी जो है वो मान लेते हैं सी का रेशियो ही नहीं पता, ठीक है। अब यहाँ पे ए खुद आगे चल के आता है और बोलता है मैं इसको दूँगा, सरेंडर या गिवन, इसका मतलब होता है देना या छोड़ना। मैं इसको दूँगा वन बाय टेन ऑफ या one by two, one by two लेते हैं, ठीक है, ऑफ। ये कहता है तो अब मैं भी दूँगा इसको वन बाय टू ऑफ, ऑफ मतलब माई शेयर, मतलब ए अपने हिस्से का वन बाई टू किसको दे देगा, सी को, और बी कहता है मैं दे दूँगा। तो देखो फर्क है, पीछे पहले वाले कॉन्सेप्ट में सी कहता था कि मैं इससे लूँगा, अब ये कह रहा है कि मैं खुद दूँगा, तो ये फर्क है बस सरेंडर एक्वायर में। अब हमें क्या लिखना पड़ेगा, हमें देखो सिंपल आपको भी समझ आ रहा होगा, तो ए बोलेगा ए सरेंडर या given in favour, in favour of किसके, in favour of C, in favour of C कितना देगा भाई, पहले से उसका वन बाई टू था खुद का, और वन बाई टू अपने हिस्से का देने के लिए तैयार है, यानी one by four. Same B surrender in favour of किसके, सी के, तो बी का कितना था one by two into one by two is equal to one by four. अब कुछ बच्चे कंफ्यूज होके बोल सकते हैं सर इसके अंदर हमें रेशियो तो सब one by two one by two नजर आ रहा है, तो मैं आपके लिए एक काम करता हूँ, इसको थ्री बाई टू कर देता हूँ, ठीक है, ठीक है ना, अब तो ठीक है। तो अपने हिस्से का वन बाई टू और अपने हिस्से का वन बाई टू, तो ये थ्री बाई टू का मतलब, थ्री बाई टू का मतलब क्या होगा, थ्री बाई फाइव। अब शायद समझ में आ जाए आपको, और शायद क्या आएगा ही भाई आपको तो। अब आ रहा है क्लियर है ना? <coughs> तो ए का, ए अपने हिस्से का वन बाई टू दे रहा है तो ए का हिस्सा थ्री बाई फाइव उसका वन बाई टू दे रहा है। बी अपने हिस्से का दे रहा है तो बी का हिस्सा टू बाई फाइव अपने हिस्से का। तो यहाँ पे थोड़ा रिजल्ट चेंज हो जाएगा। रिजल्ट क्या आएगा यहाँ पे? यहाँ पे आएगा थ्री बाई टेन और यहाँ पे आएगा टू बाई टेन। क्लियर? अब इतना पता चल गया कि ए जो है इतना पोर्शन देगा और बी इतना पोर्शन देगा, तो भाई ए के पास बचा कितना? तो ए का न्यू शेयर, जैसे आपके पापा बोलते हैं कि बेटा मैं आपको पांच रुपए दूंगा और मम्मी बोलती है बेटा मैं आपको दो रुपए दूंगी, तो टोटल आपके पास कितना आया? सात। तो जो पापा के पास टोटल था अगर मान लेते हैं पंद्रह, तो पांच दे ही दिए, तो बचे कितने? पंद्रह में से पांच दे दिए तो दस ही बचे ना। तो अब वही निकाल रहा हूं मैं। ए का न्यू शेयर था कितना आएगा पहले से भाई थ्री बाय फाइव में से कितने दे दिए? Three by ten. Same B का न्यू शेयर क्या आएगा? Three by sorry two by five था और उसमें से उसने कितने दे दिए? उसने दे दिए बी के लिए ये रहा टू बाई टेन। इसका एलसीएम लोगे तो टेन आ गया, तो six minus three by ten. इसका एलसीएम लोगे तो ten, four minus two by ten, तो is equal to answer three by ten और इसका टू बाई टेन। रिजल्ट क्या आया हमारे पास? रिजल्ट आया हमारे पास एक का three by ten is two, two by ten is two. पहले से सी का नहीं पता, आप देखो मैं यहां पे अब सी का शेयर बताओ, और ये शेयर मैं आपसे जानना चाहता हूं, एक स्टोरी बनाता हूं और उसी स्टोरी के बेस पे आप रिजल्ट बताना इसका क्या होगा। <coughs> मान लेते हैं राम और सीता, राम और सीता, इसके पास दस रुपए है और इसके पास मान लेते हैं आठ रुपए है, और इसका जो सन है वो है लव। अब लव को तो कुछ पता ही नहीं भाई कितना मिलेगा, वो चुपचाप बैठा है कि पापा देंगे मम्मी देंगे, चुपचाप बैठा हुआ है। इतने में पापा की आवाज आई और राम ने बोला बेटा मैं तुझे छह रुपए दे रहा हूं, मैं तुझे छह रुपीस दूंगा मैं। या फिर इसके पापा की आवाज आई बेटा चल मैं तुझे पैसे दूंगा, लेकिन तू दसवीं क्लास पास हो गया है, ग्यारहवीं क्लास पास हो गया, मेरी बातों का जवाब दे, तुझे कितना मिलना चाहिए।
पापा बोलता है कि मैं अब जितना भी मेरे पास रुपए है तू जानता है लव। इसने बोला हाँ पापा मैं जानता हूं कि आपके पास दस रुपए है। मम्मी ने बोला कि बेटा मेरे पास कितना है तू जानता है। लव ने बोला हाँ पापा जानता हूं। इसके बाद राम और सीता दोनों ने लव से पूछा तुझे पैसे चाहिए? लव ने बोला इसीलिए तो बैठे हैं हम, पैसे लेने के लिए तो मैं सोच रहा हूं कब आप बोलोगे। बोला अब तू गणित बता, हिसाब बता, तब तुझे पैसे मिलेंगे। मैं अपने हिस्से का वन बाय फोर तुझे दूंगा। सीता ने बोला मैं अपने हिस्से का वन बाय टू तुझे दूंगी। अब बता मैं तुझे कितना दूंगा और मेरे पास कितना बचेगा। अब भाई राम लव की हालत खराब है यहां पे। लव सोच रहा है, लव सोच रहा है, कहीं ना कहीं से उसे नाइन्थ की याद आ गई, एट्थ की याद आ गई, वहां भी ऐसे क्वेश्चन किया करते थे। अब इसने दिमाग लगाया, पापा के पास दस का वन बाई फोर हिस्सा मुझे देगा तो यानी दस का वन बाई फोर ढाई रुपए है ना, डायरेक्टली दस को चार भाग में बांटोगे ढाई, और मम्मी वन बाई टू तो आठ का वन बाई टू कितने होंगे, आठ का वन बाई टू यानी मुझे मिलने वाला है साढ़े छह रुपए। मुझे मिलेगा कितना, साढ़े छह रुपए। तो मुझे मिलने वाला है टोटल साढ़े छह रुपए। ओहो, और फिर पापा को इसने जवाब दिया मम्मी को, मम्मी पापा मैंने कैलकुलेशन कर लिया, मेरा जवाब है कि आप पापा मुझे ढाई रुपए दोगे, कम दे रहे हो, मम्मी चार रुपए, हमारे पास साढ़े छह है। बोला अभी आधा अधूरा जवाब है, अब मुझे ये भी बता मेरे पास कितने बचे और तेरी मम्मी के पास कितने बचे। तो फिर लव ने कैलकुलेट किया, पापा आपके पास थे दस, दस में से ढाई तो मैं ले लूंगा, तो माइनस करो ना इसमें से, तो आपके पास बचे सेवन पॉइंट फाइव। ऐसे ही बोला मम्मी आपके पास आठ थे तो चार दोगे तो माइनस करो ना, तो आपके पास बचे चार, तो अब मेरे पास बचे चार। ये जवाब देते ही और ये जवाब आपके देते भी आप भी जीत गए ये पैसे और लव भी जीत गया ये पैसे। लव को मिले कितने, साढ़े छह रुपए, और राम के पास कितने बचे, साढ़े सात रुपए, और सीता के पास कितने बचे, चार रुपए। समझ में आए यहां तक? यही चीज तो यहां अप्लाई किया है। <coughs> ए और बी है, ए बोलता है बेटा मैं अपने हिस्से में से वन बाई टू दूंगा, यानी सी को नहीं पता कि सी को मिलेगा कितना, है ना, सी को नहीं पता कि सी को मिलेगा कितना। सेम ऐसे लव को नहीं पता था कि मिलेगा कितना। राम बोलता है वन बाई फोर दूंगा और बी भी बोलता है मैं वन बाई टू दूंगा, और यहां पे भी नहीं पता लव को। तो लव ने क्या करा, पहले तो हिस्सा निकाला। कैसे निकाला हिस्सा, दस का वन बाई फोर करके टू पॉइंट फाइव निकाल लिया। सेम यहाँ पे ए ने जो सी को देना है वो हिस्सा निकाला, कैसे निकाला, A surrender in favour of, तो ए का हिस्सा थ्री बाई फाइव और वन बाई टू जितना देना था, जैसे कि मैंने यहाँ पे निकाला दस multiply one by four is equal to two point five. समझ रहे हो बात को? मैं बस आपको आपके बिल्कुल डिटेल में बताना चाहता हूं मैं। इसके बाद <coughs> इसके बाद आगे की हम बात करते हैं। अब ए का हिसाब किताब समझ में आया क्या निकाला। अब बी का, बी बोलता है कि बी का कैसे निकाला। बी का अगर खुद का ही दो बटे पांच है तो अपने हिस्से में से दे रहा है तो ये निकाल लिया। यानी पहले तो हमने इन दोनों सेंटेंस से, इन दोनों सेंटेंस से ये पता चल गया, लव ने या फिर इसके मम्मी पापा ने ये कैलकुलेट कर लिया कि मुझे अपने बेटे को देना कितना है। ए देगा तीन बटे तीन, बी देगा दो बटे दस। अगर बेटे को पता चल जाए कि मुझे मम्मी से इतना मिल रहा है, पापा से इतना मिल रहा है, तो मेरा कितना है ये भी पता चल सकता है ना। उसके बाद ए ने अगले स्टेप में दिखा कि मैंने अगर अपने बेटे को इतना दे दिया तो मेरे पास बचे कितना, तो सिंपल सी बात है, ए के पास थ्री बाई फाइव था और दे दिया थ्री बाई टेन तो बचा थ्री बाई टेन। बी के पास ऐसा ही था तो बचा कितना टू बाई टेन। वही तो करा है, आप देखिए कैलकुलेशन को। तो अब मेरा कंसर्न यह है कि बताओ भाई सी नए पार्टनर का हिस्सा क्या है, निकाल सकते हो जैसे लव का हिस्सा निकाला था। तो सर बड़ा ही आसान है, ए ने अगर थ्री बाई टेन दिया तो थ्री बाई टेन और बी ने अगर टू बाई टेन दिया तो जोड़ दो इसको टू बाई टेन, तो सी का शेयर आ जाएगा हमारा फाइव बाई टेन। ट्वेंटी मत कर देना जोड़ के, एलसीएम लिया है तो थ्री टू टेन। समझ में आई बात आपको? यहां पे अगर न्यू रेशो निकाले हम तो किस किस का निकालेंगे, ए का, बी का और सी का। ए का रेशो क्या था हमारा, सब कुछ माइनस प्लस करने के बाद ये, बी का माइनस प्लस करने के बाद ये और सी का ये। तो यहां पे रिजल्ट आए three by ten, two by ten और फाइव बाई टेन। ये लो जी, डिनोमिनेटर सबका ऑलरेडी सेम है, तो answer is three is to two is to five. ये आंसर हमारा आ गया यहाँ पे three is to two is to five. क्या बताइए, कोई दिक्कत आपको? कोई दिक्कत नहीं। अब आप इसको नोट करिए और नहीं समझ में आता तो इस स्टोरी को भी ध्यान से समझे और क्या बोलने की कोशिश मैं कर रहा हूं कि भाई अपने हिस्से में से कैसे सरेंडर किया जाता है। तो एक क्वेश्चन किया आपके, मैं डिस्प्ले पे मैंने क्वेश्चन दिखा दिया है और इसी क्वेश्चन नहीं सॉरी ये तो मैंने अपना एक एग्जाम्पल लिया है, ऐसे ही कुछ और मैं एग्जाम्पल लेता हूं फटाफट से, इसको पहले नोट करिए आप एक बार। ये सरेंडर या आपका गिवन वाला पार्ट है।
अब देखिए आप <coughs> एक क्वेश्चन आपके सामने डिस्प्ले पे, क्वेश्चन में क्या कहता है, आर और एस पार्टनर है और प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो 3:1 है, दे एडमिटेड टी एंड यू, तो इसने दो पार्टनर इकट्ठा एडमिट किया हुआ है और न्यू पार्टनर और जो टी और यू है वो न्यू पार्टनर है। तो मैं सिंपली एक बार पहले बत-, बता दूं, यहाँ पे एक पार्टनर एस है, सॉरी एक पार्टनर पहले, सबसे पहले कौन है आपका, आर और एस और टी और यू आ रहे हैं, आर एस दो पार्टनर आ रहा है, एक आ रहा है टी, एक आ रहा है यू, ये दोनों अलग-अलग पार्टनर है। और जो इनका रेशो है, रेशो दे रखा है पुराने वाला थ्री इज टू वन, जब ना दे कुछ तो हमें क्या मानना होता है, डीड में साइलेंट हो तो one is to one, three is to one. अब क्या कहता है, कहता है कि भाई R surrender one by two of his share in favour of T and S surrender of his share in favour of U. तो आर जो है, आर इसके फेवर में देता है कुछ, यानी ये इसको दे रहा है और एस इसको दे रहा है, बिल्कुल ऐसा हो सकता है। ये बोलता है वन बाई टू ऑफ अपने हिस्से का, जैसे राम वाला एग्जाम्पल लिया था ना, तो अपने हिस्से का। और आगे कहता है वो one by fourth of his share, ये वन बाई फोर ऑफ अपने हिस्से का। न्यू पीएसआर निकालना है आपने, बड़ा ही आसान है। तो सबसे पहले तो मैं ये देख लूं कि आर भाई तुझे देगा कितना, क्योंकि वन बाई टू थोड़ी दे रहा है। अगर मैं बोलता है ही गिवन to one by two simple बोलता, ऑफ हिज शेयर नहीं बोलता, तो पता था भाई तेरे को वन बाई टू मिलेगा और तेरे को वन बाई फोर मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। यहां कहता है कि भाई मैं अपने हिस्से का वन बाई टू दूंगा। तो यहां पे निकालते हैं सबसे पहले are surrender in favour of, किसके फेवर में दे रहा है, टी के। तो भाई थ्री बाई फोर तो खुद का ही था इसका, उसका देगा वन बाई टू। सेम ऐसे आर के बाद S surrender in favour of U, तो एस का पहले से तो वन बाई थ्री था, उसका देगा वन बाई फोर, तो आंसर इज क्या आएगा हमारा यहाँ पे वन बाई एट, ट्वेल्व, यानी जो एस को मिले, एस आर जो टी को देगा तो टी के हिस्से में जो आएगा वो टी के हिस्से में आएगा थ्री बाई एट, तो टी का शेयर है। और जो हमारा यू के हिस्से में आएगा वन बाई ट्वेल्व, तो ये वन इसका शेयर है। तो अब मुझे पता चल गया भाई टी को देना है थ्री बाई एट और इसको देना है वन बाई ट्वेल्व यू को। तो सबसे पहले तुम अपना खुद का तो निकालो भाई यार, क्या कर रहे हो आर, आर अपना निकालो ना, अपना खुद का शेयर निकालो। तो आर कैसे निकालेगा सोचो, आर सोचेगा कैसे निकालेगा, कैसे निकालेगा। आर सोचेगा मेरा था थ्री बाय फोर, उसमें से मैंने दे दिए कितने, कितने थ्री बाई एट, तो मेरा कितना बचा। तो आर का सबसे पहले न्यू शेयर, न्यू शेयर कैसे निकालेगा भाई, मेरा था थ्री बाई फोर, मैंने दे दिए थ्री बाई एट, तो मेरा बचा, मेरा कितना रिमेनिंग बच रहा है, एलसीएम एट है सर यहाँ पे, और एलसीएम eight four two six minus three यानी थ्री बाई एट। अच्छा सिंपल सी बात है ना भाई, देगा आधा इसका, अगर दस होता तो आधा देता तो पांच बचता, तो भाई इसका three by one, three by four का आधा कितना होता है, थ्री बाई एट ही होता है। वैसे भी लॉजिक लगाओ, क्रॉस माइंड में चलते रहना चाहिए। ऐसे ही निकाला एस का न्यू शेयर, एस का न्यू शेयर क्या आएगा, एस बोलेगा मेरा वन बाई थ्री था, मेरा वन बाई थ्री था, उसमें से मैंने दे दिया वन बाई ट्वेल्व, तो एलसीएम आ गया ट्वेल्व और थ्री चार माइनस वन यानी थ्री बाई ट्वेल्व। वैसे भी सोच लो वन बाई फोर का अगर आप निकालते हो वन फोर्थ मल्टीप्लाई करके चेक करोगे तो वही बचेगा हमारा, ठीक है ना, थ्री फोर्थ बच जाएगा, तो थ्री बाई ट्वेल्व है। समझ में नहीं आई जो मैंने बताया, मैं बताना चाहता हूं कि आप डायरेक्ट भी पता कर सकते हो। कैसे, देखो इसका पहले थ्री बाई फोर तो है, थ्री बाई फोर है, अब आधा किसी को देगा तो इसका आधा कितना होगा, आधा दे देगा अगर वन बाई टू तो, तो भाई अगर वन बाई टू दे देता है आधा थ्री बाई एट होता है, तो खुद का भी थ्री बाई एट उसका भी, तो सेम इसलिए ऐसा आया। ये बोलता है वन बाई फोर, तो थ्री बाई फोर्थ इसका बचेगा ना, अगर ये अपने हिस्से में से वन बाई फोर्थ दे रहा है तो थ्री बाई फोर्थ बचेगा, तो हम डायरेक्ट में निकाल सकते हैं वन बाई फोर इंटू में थ्री बाई फोर, तो क्या आ गया थ्री बाई सिक्सटीन आया भाई यहाँ पे तो <clears throat> three by four, one by four का अगर मैं वन फोर्थ, अरे मैंने गलत निकाल लिया, वन बाई फोर का वन फोर्थ दे दिया तो थ्री फोर्थ बचेगा ना इसके पास, तो थ्री फोर्थ बचा वन फोर सिक्सटीन। यहाँ पे कोई मिस्टेक तो नहीं किया, आ, देख लेते हैं भाई, देख लेते हैं, वन बाई थ्री, वन बाई नहीं सॉरी वन बाई ट्वेल्व दिया इसने, वन बाई ट्वेल्व दे दिया इसने, तो बाकी जो बच गया ये इसका हो जाएगा, तो इसका डायरेक्टली हमने कर दिया, ठीक है ना, तो इसको अभी आप कंफ्यूज मत होना, ये मैं बस समझाने के लिए बता रहा था, बाकी यहीं पे है। थ्री बाई ट्वेल्व आ गया।
यानी इससे पता चलता है कि भाई इसका न्यू शेयर ये है देने के बाद और इसका ये शेयर न्यू देने के बाद। तो हम अब न्यू शेयर प्रॉफिट निकालते हैं आर एस टी और यू. हमने यहाँ पे वन बाई थ्री नहीं लेना था, आप बोल रहे थे चिल्ला चिल्ला के सर वन बाई फोर करो, मैंने आपकी एक नहीं सुनी। चलो यहाँ वन बाई फोर देखो, जब भी तो मैं वहाँ वन बाई सिक्सटीन देख रहा था। ओ हो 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 हो, वन बाई सिक्सटीन, ठीक है ना। मैं आपकी बात सुना नहीं और फिर मुझे भुगतना पड़ा, वो हो, चलो आगे से सुनूँगा मैं। हाँ, इसका वन बाई फोर था सिक्सटीन, तो अब इसका वन बाई फोर सिक्सटीन, तो इसको वन बाई सिक्सटीन करना पड़ेगा, वन बाई फोर करना पड़ेगा और वन बाई सिक्सटीन। तो एलसीएम फोर, फोर में से वन गए, यहाँ सिक्सटीन, तो थ्री बाई सिक्सटीन आएगा, ठीक है। अब रेशो निकाल लेते हैं भाई, किस किस का, ए का, सॉरी ये तो है ही नहीं, आर एस टी, आप बोल रहे थे मैं आपकी बात सुन नहीं पाया, कोई बात नहीं, अब आगे से आपकी बात को ध्यान रखूँगा। तो three A three by eight, three by sixteen, three by eight, one by sixteen. तो इसको क्या करें हम, हम इसको अस्सी कर सकते हैं इजीली। अस्सी कैसे किया जाए, इंटू में टेन, इंटू में पाँच, इंटू में टेन, इंटू में पाँच, तो ऊपर भी पाँच, ऊपर भी टेन, ऊपर भी पाँच और ऊपर भी टेन। डिनोमिनेटर सेम हो गया सबका, अस्सी अस्सी अस्सी। ओ लो जी ये है अस्सी, तो thirty is to fifteen is to thirty fifteen, thirty fifteen और फिर से again thirty is to five is to five. चलिए कॉमन लेते हैं, six is to three is to six is to one, six three, या फिर यहाँ भी क्या गलत किया मैंने यार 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 यार, थ्री सिक्स वन, ठीक है, सिक्स थ्री सिक्स वन, तो ये हमारा आंसर आ गया सिक्स थ्री वन। ये या यहाँ भी आप छोड़ देते तो आपका आंसर ठीक माना जाएगा। क्लियर। चलिए अब इसको फटाफट से जल्दी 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 नोट करिए।
तो फेवर वाले क्वेश्चन भी हम कर लेंगे सारा। इसके बाद कुछ मिसलेनियस बोले थे वो भी मैं क्वेश्चन करूँगा। तो आज की क्लास के लिए इतना, सेकंड क्लास के लिए। थर्ड क्लास में आप नोट करते रहिए, थर्ड क्लास जब हम जाएँगे तो हम miscellaneous question plus sacrificing ratio कर लेंगे, यानी तीसरी क्लास का वो टारगेट है। तो आप अच्छे से मन लगा के बुक के भी क्वेश्चन करने हैं। इसमें बुक के क्वेश्चन कितने करने हैं, आप प्रैक्टिकल प्रॉब्लम वन से स्टार्ट करेंगे, वन से लेके सिक्सटीन तक, वन से सिक्सटीन, एक मिनट, सेवन एट नाइन टेन, सिक्सटीन तो नहीं होगा, दस बारह तक, वन टू ट्वेल्व टी एस ग्रेवाल के प्रैक्टिकल क्वेश्चन और वन टू टेन आप कर लो इलिस्ट्रेशन, उसमें कवर होगा ये सारे क्वेश्चन आपको समझ में आएगा। नहीं होता तो डाउट सेशन आप लिख के भेजना, मैं उसको सॉल्व करूँगा अगले वीडियो में, और मिसलेनियस भी करेंगे, ठीक है। तो आप घर पे रहिए, अच्छे से पढ़ाई करिए, और जो बाहर वाले हैं बच्चे जो आउट ऑफ दिल्ली के हैं वो भी घर पे अच्छे से रहे, पढ़ाई करें, और बुक मैंने बता दिया टी एस ग्रेवाल, उसी को फॉलो करके करेंगे। Thank you so much, bye bye.